इतनी विशम परिस्थिती में भी इतने उत्सा और मनोयोग के साथ में आज जो हम लोगों का इंतिजार कर रहे थे इक बार जोड़ात आलिया आपने आपके लिए आज इस गाओं पंचायत में हम लोग आते हुए बहुत बड़ा व्रिक्ष भी देखा होगा आपने बर्गत का बर्गत में बहुत वर्ष कुराना पेड़ है और व्रिक्षा जो व्रिहाद अभियान मानिय मुख्यमंत्री जी के तत्वा घ्मानु में विगत महा चला है 15 अग होगा क्योंकि ग्राव विकास का पंचायती राज का जो भी व्रिक्षा रोपन का कारेप्रम था वो प्रणाम जी और सभी के माध्यम से चला है आज इस गाओं चौपाल का आज के दिवस का ये अंतिमायोजन है और बहुत बारिश भी हो रहे हैं आपको इस चौपाल के हैं और पंद्रवा ग्रॉक ये तरवगंज ब्लॉक जिसकी आज ये अंतिम चौपाल आपके ग्राम पंचायत में आयोजित की गई है इस चौपाल की जो एक श्रंखला पूरे जन्वद्धर में शुरू की गई है उसके पीछे जो मूल हुआ हो ये था कि आपकी जो समस्या हैं और उनका निराकरण समस्याओं का समार्भान आपको फीवे उप्रब्धिकराएं इस श्रंखला को उसका परिणाम हम लोग देखते आरे हैं पीछे के जो हमारे 14 ब्लॉक्स जहां पर अलग-अलग जम्य पर शौपालों का योजन हुआ है समस्याओं का बहुत ही तुरित गती से लिदान हुआ है कुछ ही जबह पर समस्या जो है हो फोर्ट के से या धन के आभाव में या किसी समन्पर के आभाव में हो सकता है थोड़ी रुकी हो लेकिन कोई ऐसी समस्या जिसका